बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हार्वर्ड एकेडमी की तरफ से आपको खुश आमदीद कहते हैं। डियर एस्पिरेंट्स एंड स्टूडेंट्स, आज हम पेयर ऑफ वर्ड्स जो कि वोकेबलरी का एक हिस्सा है, English Composition का पार्ट हम कवर कर रहे हैं और ये इक्वली इंपॉर्टेंट है CSS, PMS, Federal Public Service Commission के और जितने भी एनटीएस वगैरह हैं उन सब के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है और वैलिड है। और आप हमारा इस आ, ये कंप्लीट कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं through our online academy www.harvardacademy.com और हमारा व्हाट्सएप नंबर है zero triple three five seven zero six double two six. तो मूव करते हैं आज के हम अपने लेसन की तरफ। और सबसे पहला पेयर ऑफ वर्ड जो है उसका पहला वर्ड है वो है कैरियर। तो यहाँ पे आपने इसके स्पेलिंग को ज़रा गौर से देखना है, C A double R I E R, carrier. तो ये कैरी करने से निकला है। कैरी करने का मतलब होता है कि लेके जाना, उसमें पर्सन भी हो सकता है या कोई चीज़ भी हो सकती है जो कि एक चीज़ को दूसरी जगह पे लेके जाने के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए इस्तेमाल की जाती हो। तो आप ये एक शिप देख सकते हैं, ये कैरियर है जिसमें आप फ्यूल या फिर वार प्लेन वगैरह शिफ्ट कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह। तो सेंटेंस में इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं? The parcel carriers used by most online retailers tend to be less flexible. Next word जो इस पेयर का है, आ, पहला था C A double R I E R और ये जो कैरियर है इसकी स्पेलिंग है C A double R E R, carrier. और ये होता है आ, जो आपका फ्यूचर कैरियर होता है, यानी कि आप अपने कोर्स ऑफ एक्शन जो आ, किसी भी फील्ड में आप जाते हैं तो हर एक का एक कैरियर ग्रोथ है, तो उसी को हम कैरियर कहते हैं। जैसे कि कोई भी है, कोई एज ए साइंसदान अपना कैरियर स्टार्ट करता है, कोई एज ए स्पोर्ट्समैन और कोई म्यूजिशियन के तौर पे, कोई एक्टर के तौर पे, तो ये सारा का सारा कैरियर होता है। जो भी आप फील्ड अपनी चूज़ करते हैं उसी में आप अपने कैरियर को ग्रो करते हैं। तो इसके उर्दू में मानी तो ये हो गया, और इंग्लिश में क्या हो सकते हैं, a professional or occupation which one trains for and pursues as a life work. तो ये पूरी ज़िंदगी में उसी फील्ड में फिर इंसान काम करता है आ, उसी को लेके। सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे? Graduates may pursue careers in the public or private sector.
नेक्स्ट यहाँ पे आप कैरियर की ये देख भी सकते हैं कि जब हम स्टार्ट करते हैं तो यहाँ से मूव करते हैं एंड सो ऑन हमारा ट्रैवल चलता रहता है और प्रमोट होते रहते हैं। कोई भी किसी भी फील्ड में हो तो अपने कैरियर को ग्रो करता है। जो जितना अच्छा और हार्ड वर्कर होगा वो उतना ही फास्टली अपने कैरियर को ग्रो कर सकता है। नेक्स्ट जो पेयर है उसका वर्ड जो पहला है हमारा वो है अकल्चरेट। इसका मतलब होता है किसी चीज़ को बदलना या उसको कल्चर के हिसाब से आदी होना या एक कल्चर का दूसरे कल्चर में ज़म होना। यानी कि अब फ़र्ज़ किया हम एशियन हैं और हम यूरोप में जाते हैं तो हम अपना कल्चर कुछ वहाँ लेके जाते हैं और वहाँ के कल्चर से कुछ चीज़ें सीख के अपने एशियन कल्चर की तरफ लेके भी आते हैं और वहाँ पे कुछ हम अडॉप्ट करते हैं। तो एक कल्चर का दूसरे कल्चर में मिक्स होना, इसको क्या कहते हैं? Acculturation. Today the Iroquois are highly acculturated, holding jobs in communities surrounding the reservations. और ये आपकी पिक्चर जो है ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। इसमें मुख्तलिफ कल्चर के बच्चे हैं और एक पूरी दुनिया पे उनने उनके पास ग्लोब है जिस पे वो हाथ रख के बैठे हैं। यानी कि पूरी दुनिया में इस तरह कबाइल में और रंग व नस्ल में जो लोग हैं डिफरेंट कलर्स में डिवाइडेड हैं और एक दूसरे से कुछ सीखते हैं और इस तरीके से अकल्चरेशन का प्रोसेस होता है। तो एक्लीमे एक्लीमेट एक्लीमेटाइज ये क्लाइमेट से निकला है। अगर आप इसको एसी जो शुरू वाला है वो निकाल दें तो क्लाइमेट और क्लाइमेटाइज और इसको साथ में ऐड करें एक्लेमेटाइज, यानी कि एक जो मौसमी तग़य्युर तबद्दुल के लिहाज से अपने आप को बदल लेना ताकि उस मौसम के हिसाब से आप एडजस्ट हो जाएं जहाँ पे आप नए होते हैं। To cause to change to suit different conditions of life, weather etcetera. तो लाइफ के स्टाइल भी हो सकते हैं और मौसम के भी चेंजेस हो सकती हैं इसमें। सेंटेंसेस का, we found it impossible to acclimatize ourselves to the new working conditions. यहाँ पे आप देख सकते हैं पर्सन एक बर्फ़बारी के इलाके में या कहीं पहाड़ी इलाके में है और बर्फ़बारी में भी वो सांस ले रहा है या बहुत ज़्यादा हाइट पे ये चीज़ हो सकती है जहाँ पे ऑक्सीजन की कमी हो तो वो आ, अपने आप को उसका एक्लिमेटाइज करने के लिए वो अपने मुख्तलिफ़ जो टूल्स हैं वो लेके जाता है, साथ में उसके जो ज़रूरी इक्विपमेंट है उसको इस्तेमाल करने के लिए अपनी ऑक्सीजन वगैरह वो लेके जाता है ताकि वहाँ पे सर्वाइव कर सके जहाँ पे ऊपर हाइट पे ऑक्सीजन नहीं होती। इसके बाद है डिस्क्लोजर। डिस्क्लोज का मतलब होता है, क्लोज का मतलब होता है बंद करना और डिस्क्लोज का मतलब खोलना, यानी कि डिस्क्लोज करना कोई चीज़ राज से पर्दा उठाना या जो एक चीज़ पहले क्लोज़ होती है उसको डिस्क्लोज़ करना, राज वगैरह या कुछ भी ऐसा इंफॉर्मेशन वगैरह जो पहले नोन नहीं होती फिर वो नोन हो जाती है, पब्लिकली अवेलेबल हो जाती है, उसको डिस्क्लोजर कहते हैं। The act of making something known और the fact that is made known. Sentence इसका, any public disclosure of this information would be very damaging to the company. और ये इंफॉर्मेशन जब भी आपकी भी किसी होटल वगैरह पे जाते हैं, रेस्टोरेंट वगैरह पे जाते हैं, तो आप इंफॉर्मेशन आपको मिलती हैं मुख्तलिफ, जहाँ पे वो कई सारी इंफॉर्मेशन आपको एज डिस्क्लोज़ करते हैं। तो डिस्क्लोज़ होता है ज़ाहिर करना, एक्सपोज करना भी ज़ाहिर करना होता है, लेकिन डिस्क्लोज़ होता है कोई चीज़ पहले इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं होती और वो इंफॉर्मेशन के लिहाज से होता है। और आप ये भी कह सकते हैं कि जो डिस्क्लोजर है वो ज़्यादातर जो होता है वो इनटेंजिबल होता है और जो एक्सपोजर होता है वो टेंजिबल होता है, यानी कि जो आपको पहले चीज़ नज़र नहीं आती तो उससे जब पर्दा उठाते हैं तो वो चीज़ आपको नज़र आए नेकेड आई के साथ, तो उसको एक्सपोजर कहते हैं। आ, इसके मीनिंग तो ये उर्दू में हो गया और इंग्लिश में when something bad that someone has done is made public, कुछ बुरी चीज़ जिसको एक्सपोज कर दिया जाए किसी जो सीक्रेट प्लान वगैरह इस इस तरह का। Sentence, the exposure of the minister's love affair forced him to resign. ये जो है डबल एक्सपोजर कि आप सोचते क्या हैं, दिखता क्या है और आपके माइंड मेंटालिटीज़ में क्या कुछ चल रहा होता है। इसके बाद नेक्स्ट जो पेयर है वो है उसका पहला वर्ड रिगोरस। आपने अक्सर अगर आपने लॉ की कोई बुक वगैरह पढ़ी तो उसमें जहाँ पे सज़ा की बात होती तो अक्सर आपने देखा होगा रिगोरस इम्प्रिजनमेंट, यानी कैद बामुशक्क़त। तो रिगोरस का मतलब होता है मुशक्क़त वाली चीज़, मेहनत वाली चीज़। तो अक्सर जहाँ पे बच्चों को जो है या पुलिस है या फोर्सेस में लोगों को ट्रेन किया जाता है तो उनको रिगरस इन्वायरमेंट से गुजारा जाता है, उनको ट्रेनिंग करवाई जाती है। इसी तरीके से कुछ ऐसे कैदी जिन्होंने बड़े कोई जुर्म किया हो तो उनको रिगरस इम्प्रिजनमेंट होती है, यानी कि वो जो अपना रहन सहन होगा वो सपोर्ट खुद करेंगे, अपनी मेहनत करेंगे और उनसे काम लिया जाएगा। वेरी स्ट्रिक्ट और हार्श। सेंटेंस इसका, we shall now proceed by making the discussion more rigorous. अब ये मिलिट्री ट्रेनिंग की ही एक स्नैपशॉट है जहाँ पे वो ट्रेनिंग का एक सेशन है और राइफल्स उन्होंने हेड्स पे उठाई हैं और फ्रॉग जंप कर रहे हैं शायद। इसके बाद है विगोरस, रिगोरस और विगोरस। रिगोरस हो तो इम्प्रिजनमेंट के साथ आप याद रखें, और विगोरस का मतलब होता है आपने अक्सर देखा होगा कि बच्चों के लिए भी एक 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 एक, एक, एक जो होता है वो शरबत होता है, उसको विगरी विगरी को इस तरीके से नाम होता है, यानी कि ऐसी इनटेक जो आपको एनर्जेटिक करते। तो विगोरस का मतलब होता है एनर्जेटिक, वेरी फोर्सफुल और एनर्जेटिक। सेंटेंस में इसको कैसे यूज़ करेंगे, there has been vigorous opposition to the proposal for the for a new road. तो आप ये पिक्चर देख सकते हैं, इसमें विगरस है, यानी कि एक एनर्जेटिक पिक्चर दिखाई गई है। नेक्स्ट जो है हमारा पेयर, उसका पहला वर्ड जो है वो है custom, C U S T O M. ये कस्टम एक्ट भी आप देखें या कस्टम के मुताबिक जो कस्टम वाले क्या होते हैं कि वो एक एरिया से जब दूसरे एरिया में कोई चीज़ें एंटर हो रही होती हैं तो उनकी क्लियरेंस के लिए गवर्नमेंट ने उस पर ड्यूटी लगवाई की होती है, उसको कस्टम कहते हैं और कस्टम फोर्स भी होती है। इसी तरीके से कस्टम जो होता है अगर दूसरे अल्फाज में देखा जाए और उसकी स्पेलिंग और इसकी स्पेलिंग सेम है, आ, तो हम ज़्यादातर जो कस्टम को रवाज में लेते हैं, रस्म व रवाज, या जो एक चीज़ आम रवाज पाया जाता हो, कस्टमरी हो, लोगों में वो चीज़ आम तौर पे देखने को मिलती हो, इसको कस्टम कहते हैं। A way of behaving or believe belief which has been established for a long time, जो लंबे अरसे तक जारी रहे। Sentence, an ancient custom was for the oldest son to have double portion of the inheritance, के इनहेरिटेंस में उसको डबल हिस्सा मिलता था जो सबसे बड़ा होता था। ये कस्टम चली आ रही है, यहाँ पे नहीं बल्कि किसी और सोसाइटी की आप बात करें। और हाथ मिलाना, हैंडशेक करना, ये कस्टमरी है और हम जब मिलते हैं रिलीजन से बालातर होकर एक दूसरे से हैंडशेक होती है। तो हैबिट क्या होती है? एक आदत होती है। कस्टम जो हैबिट है वो अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है। कस्टम होता है, रवाज होता है और ज़्यादातर वो अच्छा ही होता है। मीनिंग इसके something which you do often and regularly sometimes without knowing that you are doing it, यानी कि आप इतना किसी चीज़ को बाकायदगी से करें कि फिर आपको पता भी नहीं चले और आप वो कर रहे हो। सेंटेंस इसका, I always buy the same brand of toothpaste just out of habit, कि मुझे आदत हो चुकी है कि मैं टूथपेस्ट एक ही इस्तेमाल करता हूँ, ये जो वही बाय करता हूँ। इसके अलावा हैबिट्स के लिहाज से जो गुड हैबिट्स होती हैं वो सेहतमंद और तवाना रहते हैं। आप हेल्दी फूड यूज़ करते हैं, लग्जरी लाइफ करते हैं, लग्जरी ट्रांसपोर्टेशन यूज़ करते हैं, तो ये बैड हैबिट है और ऐसे आप मोटे होते हैं, तो ये दोनों की हैबिट से ज़ाहिर होता है। तो ये था आज का हमारा लेसन। उम्मीद करता हूँ कि आपको लेसन पसंद आया होगा और आपके जितने भी हमने नए सेशन में वर्ड्स सीखे तो वो आपको लास्टिंग याद रहेंगे और आप हमारा कंप्लीट कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे आपको कंप्लीट पास पेपर के इंग्लिश का पार्ट और पेयर ऑफ वर्ड्स और सारे हिस्से आपको एक सीक्वेंस में ईजिली एक्सेसिबल होंगे। Thanks for watching. खुदा हाफिज़।